Genes are mainly made up of, यानी कि जीन्स मुख्यतः बने होते हैं। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है डीएनए, दूसरा ऑप्शन है आरएनए, तीसरा है लिपिड एंड प्रोटीन और लास्ट है केवल प्रोटीन से। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए डीएनए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, जीन शब्द का अभिप्राय है, the term gene refers to. तो जैसा कि मैंने बताया कि जो जीन्स होते हैं वह डीएनए का ही एक भाग है, तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी, डीएनए का एक भाग। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई दुर्लभ अनुवांशिक रोग एक्स संलग्न प्रभावी जीन के रूप में वंशागत होता है तो प्रत्याशा होगी कि if a rare genetic disease is inherited on the basis of an X linked dominant gene one would expected to find. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि कोई पिता है और वो अनुवांशिक रोग से पीड़ित है और उसका जो एक्स संलग्न जीन है वो पूरी तरह से प्रभावी है, तो आपको बताना है कि उसकी आने वाली संतानों में कौन प्रभावी होगा। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है कि जो प्रभावित पिता है और उसका एक्स संलग्न प्रभावी है तो उसकी हंड्रेड परसेंट जो पुत्रियाँ होंगी वह प्रभावित होंगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा ओन्कोजीन के नाम से जाना जाता है? Which of the following is known as oncogene. आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है प्रमोटर जीन, सेकंड है जंपिंग जीन, थर्ड है इंड्यूसर जीन और लास्ट है कैंसर कॉजिंग जीन्स। तो आपको बता दें कि जो कैंसर कॉजिंग जीन है इसी को हम ओन्कोजीन्स कहते हैं। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कैंसर है, तो इसका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है अनियंत्रित समसूत्री विभाजन, यानी कि अनकंट्रोल्ड माइटोटिक डिवीजन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, वाई क्रोमोसोम पर स्थित तथा पिता से पुत्र को प्रेषित होने वाला जीन कहलाता है। A gene located on Y chromosome and transmitted from father to son is called. तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। तो आपको बता दें कि जो वाई क्रोमोसोम होते हैं और जो पिता से पुत्र को मिलते हैं उन्हें हम बोलते हैं होलैंड्रिक जीन। जैसा कि आपने देखा होगा कि पुरुषों के कर्ण पल्लव पर बाल का पाया जाना, तो ये वाई क्रोमोसोम पर पाए जाने वाला कैरेक्टर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, किस पौधों में संलग्नता की घटना सर्वप्रथम देखी गई थी? The phenomenon of linkage was first observe in the plant. तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है लेथाइरस ओडोरेटस। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, टी एच मॉर्गन ने शब्द दिया था। T H Morgan coined the term is. आपके ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन है माइटोसिस, सेकंड है मियोसिस, थर्ड है लिंकेज और लास्ट है नन ऑफ these. तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी लिंकेज। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, एक कोशिका जिसमें गुणसूत्रों के 10 जोड़ी होते हैं उसमें कितने संलग्न वर्ग होंगे? How many linkage group are present in a cell which has 10 pair of chromosome. तो यदि कोशिका में 10 जोड़े गुणसूत्र हैं तो उनमें लिंकेज जो ग्रुप होगा वो भी 10 होगा। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, डीएनए का डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर दिया गया। तो वो सिंपल सा क्वेश्चन है, हम सभी जानते हैं कि डीएनए का जो डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर है उसे देने वाले वैज्ञानिक थे वाटसन और क्रिक। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, कौन सा प्यूरिन आरएनए में पाया जाता है? Which purine base is found in RNA. तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि डीएनए और आरएनए में दो तरह के नाइट्रोजनी समक्षार होते हैं, प्यूरिन और पिरिमिडीन। प्यूरिन में आते हैं एडेनिन और ग्वानिन और पिरिमिडीन में आते हैं थायमिन, साइटोसिन और यूरेसिल। तो यहाँ पर ऑप्शन में आपको देखने को मिलेगा प्यूरिन में ग्वानिन, तो यहाँ पर राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, डीएनए और आरएनए के बीच समानता यह है कि दोनों। तो आपको बता दें कि डीएनए और आरएनए दोनों में एक ही समानता होती है कि दोनों न्यूक्लियोटाइड के पॉलीमर हैं। तो आपके जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, डीएनए की द्विकुंडलिनी के पूर्ण चक्र की लंबाई होती है। The length of complete turn of DNA double helix is. तो आप सभी ने देखा होगा कि जो डीएनए की द्विकुंडलिनी की लंबाई अक्सर आपको एंगस्ट्रॉम में देखने को मिलती है। तो एंगस्ट्रॉम में होता है 34 एंगस्ट्रॉम। यहाँ पर आपको नैनोमीटर में दिया हुआ है। तो नैनोमीटर में देखेंगे तो आपका जो आंसर होगा वो होगा 3.4 नैनोमीटर। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, डीएनए के एक रज्जु के दो बेस पेयर के बीच की दूरी होती है। The distance between two base pair of a DNA strand is. तो दो बेस पेयर के बीच की दूरी होती है 3.4 एंगस्ट्रॉम। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन दिया है, निम्न में से कौन सा सैटेलाइट डीएनए है? Which of the following is a satellite DNA. तो आपको बता दें कि जो पुनरावृत्त जीन के डीएनए होते हैं यानी कि डीएनए ऑफ रिपीटेटिव जीन, यही कहलाते हैं सैटेलाइट डीएनए। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा भविष्य की पीढ़ी के लिए सबसे अधिक नुकसानदेह है? Which among the following is most harmful for future generation. तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी इन्वर्जन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, मेंडल ने किसके सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं किया? Which of the following principle was not proposed by Mendel. आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है संलग्नता, दूसरा है पृथक्करण, तीसरा है प्रबलता और लास्ट है स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है संलग्नता।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, मेंडल ने अपने चिर प्रतिष्ठित वंशागत नियम को प्रतिपादित करने में निम्नलिखित में से किस जीवधारी का उपयोग किया था? तो क्वेश्चन में कह रहा है कि मेंडल ने अपने वंशागत नियम के प्रयोगों में किस जीवधारी का प्रयोग किया था? आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है ड्रोसोफिला, सेकंड है स्नैपड्रैगन, थर्ड है गार्डन पी और लास्ट ऑप्शन है स्वीट पी। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी गार्डन पी, जिसका वैज्ञानिक नाम है पाइसम सटाइवम। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, मेंडल का जन्म किस देश में हुआ था? मेंडल वाज बोर्न इन। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है रसिया, सेकंड है ऑस्ट्रिया, थर्ड है ब्रिटेन और लास्ट है नन ऑफ दिस. तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी ऑस्ट्रिया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, मेंडल के दूसरे नियम यानी कि स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम को दर्शाया जाता है। Mendel second law of independent assortment can be demonstrated by. आपके ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन है टेस्ट क्रॉस, सेकंड है बैक क्रॉस, थर्ड है मोनोहाइब्रिड क्रॉस और लास्ट है डाई हाइब्रिड क्रॉस। तो मेंडल का जो स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम है वो दर्शाया जाता है डाई हाइब्रिड क्रॉस द्वारा। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, मेंडल का स्वतंत्र अपव्यूहन का निष्कर्ष कैसे प्रसंकरण से सिद्ध हुआ? Mendel's law of independent assortment was proved by. अब क्या ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है मोनोहाइब्रिड क्रॉस, सेकंड है बैक क्रॉस, थर्ड है डाईहाइब्रिड क्रॉस और लास्ट है इनकम्प्लीट डोमिनेंस। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो डाईहाइब्रिड क्रॉस है इसी का प्रयोग किया गया लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट में। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, एक संकर क्रॉस का फिनोटिपिक अनुपात होता है। The phenotypic ratio of the monohybrid cross is. तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है थ्री इज टू वन. चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, अपूर्ण प्रभाविता में एफ टू पीढ़ी में होता है। In case of incomplete dominance F two generation has. तो आपने देखा होगा कि जो अपूर्ण प्रभाविता है उसमें जो एफ टू जनरेशन होता है उसमें जीनोटाइप और फिनोटाइप दोनों के रेशियो समान होते हैं। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है, फिनोटाइप तथा जीनोटाइप अनुपात समान होता है। अगला क्वेश्चन है, अपूर्ण प्रभाविता किसमें पाई जाती है? तो आपने देखा होगा कि जो अपूर्ण प्रभाविता है वो आपको मिराबिलिस जालपा में देखने को मिला होगा। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, यदि मिराबिलिस जालपा की लाल तथा सफ़ेद पुष्प वाली प्रजातियों को क्रॉस कराया जाए तो प्रथम पीढ़ी में पुष्पों का रंग कैसा होगा? In the case of Mirabilis jalapa when red flowering plant is crossed with white flowering plant the colour of flower in F one generation will be. तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है पिंक यानी कि गुलाबी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, अपूर्ण प्रभाविता में एफ टू पीढ़ी में एक गुण संकरण दृश्य रूप अनुपात होता है। तो यदि अगर हम देखें कि जो अपूर्ण प्रभाविता है और उसके एक गुण संकरण में जो फिनोटाइप रेशियो होता है वो होता है one is to two is to one. तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, जब एक जीन दूसरे जीन की सक्रियता को संकेत करता है तब यह घटना कहलाती है। When one gene mask the activity of other gene the phenomenon is called. तो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है डोमिनेंस, सेकंड है इनएक्टिवेशन, थर्ड है एपिस्टेसिस और लास्ट है सप्रेशन। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है एपिस्टेसिस। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, ड्रोसोफिला में निम्न में से कौन सा सेक्स संलग्नित लक्षण का अति उत्तम उदाहरण है? Which of the following serves as a very good example of sex linked character in Drosophila. तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है वाइट आई। अगला क्वेश्चन है, एक्स जीरो क्रोमोसोम असामान्यता है। यहाँ पे चार तरह के सिंड्रोम दिए गए हैं, आपको बताना है कि इसमें यह कौन सी असामान्यता पाई जाएगी। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है टर्नर सिंड्रोम। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या होती है। Turner syndrome is characterised by chromosome. तो टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या होती है 45 यानी कि 45। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, Barr bodies are absent in, यानी कि बार काय किसमें अनुपस्थित होता है। आपके ऑप्शन है क्लिनफिल्टर सिंड्रोम, सेकंड है टर्नर सिंड्रोम, थर्ड है मानव मादा और लास्ट है ऑप्शन ए और बी दोनों। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है टर्नर सिंड्रोम। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में बार काय की संख्या होती है। तो बार काय की संख्या होती है एक। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, ध्यान से सुनिएगा। पुरुषों में होने वाली एक असामान्य जिसमें कि वृषण के ठीक से परिवर्धन न होने के कारण वे सदैव बांझ होते हैं, क्योंकि उनमें एक अतिरिक्त एस गुणसूत्र होता है और वह जो फार्मूला होता है वो होता है forty seven X X Y. तो इसे हम क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है, आपके ऑप्शन है पहला है टिंगटन डिजीज, सेकंड है मार्फन सिंड्रोम, थर्ड है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम और लास्ट है टर्नर सिंड्रोम। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, मंगोलाइड स्थिति संबंधित होती है, यानी कि मंगोलिक जड़ता किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन है मोनोसोमी, ट्राइसोमी, नलीसोमी और लास्ट है इसमें से कोई नहीं। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी ट्राइसोमी। अगला क्वेश्चन है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये कई बार रिपीट हुआ क्वेश्चन है, मनुष्य में शिशु लिंग निर्धारण निर्भर करता है। Sex determination in human baby is depend on. आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला ऑप्शन है टाइप ऑफ एग, सेकंड है हेल्थ ऑफ मदर, थर्ड है एज ऑफ मदर और लास्ट है टाइप ऑफ स्पर्म। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी शुक्राणुओं के प्रकार पर, यानी कि टाइप ऑफ स्पर्म।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ड्रोसोफिला में लिंग निर्धारण निर्भर करता है। In Drosophila sex determination depend on. तो आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है वाई क्रोमोसोम पर, सेकंड है एक्स क्रोमोसोम पर, थर्ड है ऑटोसोम्स पर और लास्ट है एक्स क्रोमोसोम एवं ऑटोसोम्स दोनों पर। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी, एक्स क्रोमोसोम एवं ऑटोसोम्स दोनों पर। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यदि आपको BSc 1st year 1st semester zoology और बॉटनी से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक हैं आपके सिलेबस में मेंशन, यदि आप उनसे रिलेटेड वीडियो चाहते हैं तो उनसे रिलेटेड मैंने अपने चैनल पर वीडियो अपलोड कर रखे हैं। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं, आपको वीडियो मिल जाएंगे। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अधिकांश कीटों में लिंग निर्धारण का प्रकार है। आपके ऑप्शन है, पहला है एक्स नॉट प्रकार का, एक्स वाई प्रकार का और तीसरा है जेड डब्ल्यू प्रकार का और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन है, गुणसूत्रों का चित्रात्मक प्रदर्शन कहलाता है। Diagrammatic representation of chromosome is called. तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी, इडियोग्राम। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय।